दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको सोल्यूशन के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे WhatsApp या कॉल करिए और सोल्यूशन लीजिए बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर हमारे YouTube channel play edit solution में। और वीडियो एडिटिंग के लिए आपने YouTube पे बहुत सारी वीडियो देख ली और आप कंफर्म नहीं कर पा रहे हैं कि हम कौन सा पीसी और कहां से बिल्ड करवाएं और उसकी स्पीड वगैरह क्या होने वाली है। तो आज इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी, क्योंकि आज जो पीसी बनने वाली है वो बहुत कम प्राइस में बहुत ही हाई स्पीड पीसी बनाने जा रहा हूँ। बनने किन के लिए जा रहा है तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे भैया जी जो खड़े हैं इनका शुभ नाम है जितेंद्र जी और ये चल कर के आए हैं झारखंड से। तो सबसे पहले हम इनका स्वागत करेंगे अपने चैनल पे और उनके साथ एक भाई साहब और आए हैं। क्या नाम है भैया? श्री राम महतो। और आप जितेंद्र महतो। कैसे पता लगा जितेंद्र जी आपको मेरे बारे में? कैसे किसी दोस्त ने आपको बताया? क्योंकि मैंने झारखंड में बहुत सारी जगह पे पीसी भेजे हैं, गढ़वा भेजा है मैंने वहाँ पे, और कोडरमा आपने नाम सुना होगा, उन सारे जगहों पे मैंने पीसी भेजा है।
जी।
एक दो जगह और भी है, नाम दिमाग पे नहीं चढ़ रहा है। तो किसी ने आपको बताया मेरे बारे में या आपने यूट्यूब पे देखा, कैसे आप संतुष्ट हुए?
नहीं, बहुत दिनों से मैं यूट्यूब में देख रहा हूँ आपके वीडियो, लगभग एक साल से आपके वीडियो देख रहा हूँ।
अच्छा, यानी कि लगभग एक साल पीछे से आपकी प्लानिंग थी पीसी बनवाने की।
हाँ।
अच्छा, तो मेरे काम से आप संतुष्ट वीडियो देख करके ही हो गए थे।
जी।
अच्छा, वीडियो में आपने ऐसा क्या देखा जिसको देख करके आपको लगा कि ये आदमी बिल्कुल मेरे लिए परफेक्ट आदमी है? क्या आपने देखा था?
नहीं, देखे बहुत सारा हमारे झारखंड से भी ले रहे हैं, अच्छा कम प्राइस में सिस्टम बढ़िया पीसी दे रहे हैं, तो इसलिए हम सोचे।
बढ़िया पीसी, जी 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 जी। तो उनमें से किसी से आपने बातचीत किया था?
नहीं, बातचीत तो नहीं की है, देख करके सर।
देख करके आप संतुष्ट हुए। चलिए देर नहीं करेंगे क्योंकि इनके बाद अभी तीन पीसी और बिल्ड करनी है। तो इस जो इनका पीसी है ये हम बहुत ही शानदार तरीके से बहुत ही कम समय में बहुत ही बेहतर पीसी बनाने का प्रयास करेंगे ताकि समय ज़्यादा ना लगे और काम बेहतर हो। पीसी बनने वाली है कोर आई फाइव में ट्वेल्व जनरेशन बारह चार सौ प्रोसेसर के साथ सोलह G B RAM, S S D दो सौ पचास जी बी, दो फैन ऊपर के साइड में और लगाएंगे, एक बड़ा वाला C P U cooler processor के ऊपर लगाएंगे। और कैबिनेट आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये कैबिनेट है। कैबिनेट बहुत ही गजब की है, नए मॉडल के कैबिनेट है। इस कैबिनेट में जो खूबी है वो खूबी है कि फ्रंट में तीन फैन, पीछे एक फैन और ऊपर दो फैन लगाने की और जगह है। यहाँ पे डस्ट फिल्टर सामने आप देख पा रहे होंगे, यानी कि धूल धक्कड़ इस पीसी के अंदर नहीं जाएगा। और साइड में लगा हुआ है ट्रांसपेरेंट ग्लास, तो पीसी की आरजीबी लुक भी काफ़ी शानदार आने वाली है। बाद बाकी भैया जी हमारे पास दो हार्ड ड्राइव लगवा रहे हैं टू टू टीबी के, यानी कि इनको फोर टीबी हार्ड ड्राइव चाहिए। तो एक में है कंप्लीट डाटा वीडियो एडिटिंग का और एक है खाली हार्ड ड्राइव, ठीक है। और जैसा कि मैं आपको बता ही चुका हूं, प्रोसेसर यहाँ पे आपको मैं नंबर दिखा दे रहा हूँ, ये बारह चार सौ के साथ पीसी बिल्ड होने वाली है। और जो पार्ट्स लग रहे हैं, इन सारे पार्ट्स को चलाने के लिए जो सप्लाई लगने वाली है वो लगने वाली है 450 वाट की गीगाबाइट की ओरिजिनल सप्लाई है। भैया जी एक बार आपका पीसी बिल्ड होने जा रहा है, एक बार सील चेक करिए, देखिए सील ओरिजिनल है या कहीं से खोल करके माल चेंज किया हुआ है या टेप मारा हुआ है, एक बार चेक करिए आप।
ओरिजिनल।
सही है। इस पर देखिए कहीं सील वगैरह में कोई ब्रेकेज, कहीं से कोई दिक्कत?
नहीं,
ओके है। चलिए, इस पे तो सील आती नहीं है, ये ऐसे यहाँ से खुल जाता है। बाद में सप्लाई आपके सामने ही पन्नी लगी है, अभी खुला नहीं है। और रैम वगैरह में सर एक बार देखिए यहाँ पे, क्योंकि रैम महंगा आइटम है, ये ओरिजिनल टेप है कंपनी का, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है ना?
ओके।
सही है, संतुष्ट हैं पार्ट से। इस सामान पे मिलेगा भैया जी को पूरे तीन साल की गारंटी और आपको मिलेगा जीएसटी बिल। आप भारत में कहीं भी इसको रिप्लेसमेंट करवा सकते हैं और अगर आप चाहें तो मेरे पास भी भेज करके रिप्लेस करवा सकते हैं, मैं भी सर्विस सेंटर से ही करा करके आपको दूंगा। फिलहाल बढ़ते हैं आगे, मदरबोर्ड कौन सा लग रहा है, मदरबोर्ड में क्या-क्या खूबियां हैं, मदरबोर्ड में क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं, कितना अपडेट मदरबोर्ड है, ये जानकारी देते हुए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और एक शानदार पीसी बिल्ड करने का पूरा प्रयास करते हैं। दोस्तों ये है मदरबोर्ड जो कि हम आज भैया जी के लिए सेलेक्ट किया है। इस मदरबोर्ड में कई सारी खूबियां हैं, हम आपको दो चार खूबियों के बारे में बताते हुए इस वीडियो को आगे बढ़ाना चाहेंगे। सबसे मेन चीज़ की ये मदरबोर्ड इतना अपडेट है कि आने वाले समय में आप रैम जितना चाहें उतना लगा सकते हैं, यानी कि अभी लगने वाली है सोलह जी बी रैम, आठ आठ जी बी की दो स्टिक, और आगे ये बढ़ाना चाहें तो और भी दो स्लॉट खाली रहेगी, ये बढ़ा सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। दो M dot two high speed N V M E S S D लगा सकते हैं। इसका वी आर एम जो है वो फुल डिजिटल we R M है, मॉसफेट वाली, और वो भी नौ फेस की, ठीक है। सत्रह सौ सॉकेट पे बना हुआ कोई भी प्रोसेसर आप इस मदरबोर्ड पे लगा सकते हैं। आई सेवन भी अगर ये चाहें तो आने वाले समय में लगा सकते हैं। चार हार्ड ड्राइव एक साथ इस पे आप चला सकते हैं और 3.2 का इसमें यूएसबी का ऑप्शन है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, साफ साफ आपको दिखाई दे रहा होगा। बाद बाकी अब चलेंगे सीधा बैक पैनल पे, क्योंकि वीडियो हम ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहते। यूएसबी में 2.0 से लेकर के 3.2 तक का ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है और डिस्प्ले एक साथ तीन तीन चला सकते हैं। इस मदरबोर्ड में ये खूबी है, एक साथ तीन डिस्प्ले आप चला सकते हैं, जिसमें दो डीपी और एक एचडीएमआई सामने आपको दिखाई दे रहा होगा। ब्लूटूथ और वाईफाई इसके साथ आता है, आपको अलग से डोंगल नहीं लगानी है। और इसके साथ मिलता है आपको एक शानदार एंटीना, इस मदरबोर्ड के साथ आता है, तो हम भाई साहब को दे करके भेजेंगे। बाद बाकी टाइप सी और आर जे फोर्टी फाइव भी इस मदरबोर्ड के साथ आपको बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन में मिल जाता है। तो ये मदरबोर्ड है। अब हम आपको बताना चाहेंगे इस पर लगने वाले प्रोसेसर, तो हम प्रोसेसर आपको पहले ही बता चुके हैं। प्रोसेसर का नंबर आप यहाँ पे पहले देख चुके हैं, एक बार फिर मैं आपको दिखा देता हूँ, बारह चार सौ। और ये सील पैक माल है, सील हम आपके सामने ही ब्रेक कर लेंगे और प्रोसेसर को बाहर निकाल लेंगे।
रैम निकाल चुके हैं बाहर और ये रैम है आठ जी बी की दो स्टिक, टोटल सोलह जी बी रैम आज इस पर हम लगाने वाले हैं। तो यहाँ पे हम इसे इंस्टॉल कर लेंगे, लॉक कर लेंगे। यहाँ पे एक पेज आप सामने देख पा रहे होंगे, इसके नीचे हम लगाएंगे SSD high speed Windows processing के लिए, और वो भी दो सौ पचास जी बी की स्टिक। प्रोसेसर, रैम और एसएसडी हम लगा चुके हैं। अब बढ़ेंगे आगे और बात करेंगे लगने वाले सीपीयू कूलर की। सीपीयू कूलर जो हम लगाने वाले हैं वो लगाने वाले हैं एक सौ बीस एम एम का बड़ा वाला हाई स्पीड सीपीयू कूलर। तो एक बार सीपीयू कूलर भी हम आपको दिखाते हुए इस वीडियो को आगे बढ़ाना चाहेंगे। यह हमारा सीपीयू कूलर जो कि आज हम लगाने वाले हैं, ये है एक सौ बीस एम एम का टर्बो मोटर टेक्नोलॉजी के साथ आने वाला बहुत ही बेहतरीन सीपीयू कूलर। और इसका बेस और रेडिएटर आप देख पा रहे हो बहुत ही गजब का है और ये आरजीबी के साथ आता है। तो ये हम लगाने वाले हैं। इसके साथ आता है एक पैकेट जिसमें कंप्लीट मटेरियल है इसे इंस्टॉल या माउंट करने के लिए। तो हम इसे इंस्टॉल या माउंट कर लेते हैं। माउंट करने के बाद इस कंप्लीट मदरबोर्ड को हम इस कैबिनेट में लगा लेते हैं। उसके बाद ये दो फैन है जो कि हमें लगाने हैं। इसके बाद यहाँ पे दो हार्ड ड्राइव है जो कि लगाने हैं और लगाने के बाद सप्लाई वगैरह लगा करके कंप्लीट वायरिंग और वायरिंग को टाई कर लेते हैं। ये करने में लगभग आधे घंटे का टाइम लगेगा, तो इतना लंबा हम वीडियो नहीं खींचेंगे। ये सारा कुछ कंप्लीट करके पीसी लेकर के आते हैं आपके सामने और पीसी दिखाते हुए बाकी की जानकारी आपको उपलब्ध करवाते हैं। दोस्तों पीसी को ये बहुत ही शानदार तरीके से बिल्ड और पूरे पार्ट्स को लगाने के बाद मैं कैमरे पर आया हूँ आपको ये बताने के लिए कि पीसी बिल्ड होने के बाद अंदर की जो कंडीशन है वायर वगैरह की वो कैसी है। तो आप देख पा रहे होंगे पीसी बिल्कुल साफ़ सुथरा है और सारे पार्ट्स मैंने लगा करके फिट कर दिए हैं। कंप्लीट वायरिंग और टाई भी हमने कर दिया है। पीछे के साइड भी आप देख पा रहे होंगे हर वायर को हमने टाई कर दिया ताकि कोई भी वायर अपने जगह से हिलेगा नहीं। गीगाबाइट की ओरिजिनल सप्लाई 450 वाट की यहाँ पे लगी है जो कि आती है तीन साल गारंटी के साथ। और यहाँ पे दो हार्ड ड्राइव जो कि मैंने पहले दिखाया था दो दो टीबी का, वो यहाँ पे लगा दिया हुआ है। ये केबल अभी साटा वाला बाहर है क्योंकि अभी हमें करना है इसमें कंप्लीट मैनुअल बायो सेटिंग और विंडोज़ डालने के बाद ही हम बाकी हार्ड ड्राइव की वायर लगाएंगे। अब इस पर आपको बताना चाहेंगे दोस्तों कि बिना मैनुअल बायो सेटिंग के इस मशीन की स्पीड नहीं निकल करके आएगी। और अगर हम कंप्लीट मैनुअल बायो सेटिंग नहीं करके इस मशीन को अगर हम इनको दे देंगे बना करके तो एक घंटे का रेंडर 40 मिनट, 45 मिनट, 40 मिनट के आसपास इस पर आएगा। लेकिन उसी मशीन पे अगर हम बायोस की सेटिंग कर देते हैं कंप्लीट मैनुअल, तो इस मशीन पर रेंडर की टाइमिंग हो जाएगी एक घंटे का मात्र आठ मिनट। तो ये सुनकर के आप आश्चर्यचकित हो रहे होंगे, लेकिन इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। फिलहाल बढ़ते हैं आगे और विंडोज़ वगैरह डाल करके मैनुअल बायोस सेटिंग करने के बाद जिनका पीसी है उनको भी लाइन पे लेते हैं और इस पीसी से बची हुई बाकी की जानकारी और इस पीसी की प्राइस हम आपको उपलब्ध करवाते हैं। दोस्तों पीसी जैसा कि मैंने आपको दिखाया था उस समय पीसी बंद कंडीशन में थी, अब पीसी चालू कंडीशन में है। तो ये कैबिनेट बिल्कुल लेटेस्ट कैबिनेट है जो अभी लगा हुआ है और पीसी काफ़ी सुंदर दिखाई दे रही होगी। एक बार पीसी की स्पीड की जानकारी देने से पहले पीसी के अंदर की आपको कंडीशन दिखा दें। देख पा रहे होंगे फ्रंट में तीन फैन जो कि काफ़ी सुंदर लुक बना रहा है और पीसी को काफ़ी कूल रखने में मदद करेगा। ऊपर के साइड में दो फैन, वो भी 120 mm का आरजीबी के साथ है। पीछे भी एक फैन, वो भी 120 mm आरजीबी के साथ और बड़ा वाला सीपीयू कूलर हमने इसके साथ लगाया हुआ है। पीसी की प्राइस ऊपर वाला फैन छोड़ करके मात्र साठ हज़ार रुपये है और ब्लूटूथ वाईफाई के साथ आता है, एंटीना साथ में आप देख पा रहे होंगे। स्पीड काफ़ी बढ़िया है, वीडियो एडिटिंग का इन्होंने डाटा लिया है मेरे से और स्पीड वगैरह इन्होंने चेक किया है, संतुष्ट हो गए हैं। एक बार इनसे बात करेंगे। जितेंद्र जी, पीसी कैसा लगा आपको, पसंद आया पीसी या नहीं?
बहुत अच्छा है।
स्पीड वगैरह बढ़िया है? चला करके आपने देखा है?
चला के अभी नहीं देखे।
चला करके आपने नहीं देखा, पर स्टाफ चला रहे थे तो आपने देखा था।
जी।
अच्छा ठीक है। इस पीसी की जो रेंडर की टाइमिंग है वो एक घंटे का रेंडर आठ मिनट के आसपास का है, दो चार सेकंड ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। बाद बाकी पीसी वीडियो एडिटिंग के लिए बिल्कुल परफेक्ट पीसी है और इस पीसी पे अगर बढ़िया से आदमी काम करे तो चार से पाँच कैसेट कहीं नहीं जाएगा, आराम से आदमी बना लेगा। सुबह दस बजे से लेकर के और रात में दस बजे तक आराम से बन जाएगा, क्योंकि एक घंटे का रेंडर आठ मिनट तो आप समझ सकते हैं कि प्रोजेक्ट बना बनाया है, एक से डेढ़ घंटे में एक कैसेट तैयार हो जाएगी और कितना भी आप स्लो काम करेंगे तो चार पाँच कैसेट आप पर डे बना लेंगे। काम कैसे करना है उसका पूरा ट्रेनिंग का वीडियो ट्यूटोरियल वगैरह हमने साथ में दिया हुआ है, आपको भी मिलेगा, भाई साहब को भी हमने दे रखा हुआ है। सीखना बहुत आसान है और बेसिक से लेकर के एडवांस तक आप उस वीडियो को देख करके सीख सकते हैं। बहुत कम समय में आप अपने आप को एक बेहतर वीडियो एडिटर बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो के माध्यम से मैं पूरी जानकारी दे।